दोस्तों कलसाम को फीड लगते ही आप देख सकते हैं बर्ड पूरी तरह से फीड पर तूट पड़े क्योंकि ये लगभग 24 घंटे से अधिक टाइम तक भूखे थे क्योंकि हमारे यहां फीड नहीं आई थी पर्सों से फीड नहीं आई है हमारे यहां ये बर्ड कल भी बड़े आप देख सकते हैं किस तरह से फीड खाने की होल लगी हुई है इन बर्स में प्रतीप वाल्टी के यूट्यूब चैनल में मैं प्रतीप आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं और आसा करता हूं आप ठीक होंगे दोस्तों आज हमारे पॉल्टी में बर्स का 24 दि नहीं आई हमारे फार में परसों से फीड खतम है और कल भी नहीं आई परसों हो रहा था अभी दो घंटे में आ जाएगी ऐसा करते करते साम हो गई और परसों भी फीड नहीं आई और कल भी पूरा दिन बीट गया और हमारे फार में फीड नहीं आई तब मैंने साम को किसी 24 गंटे से अधिक टाइम तक यह बर्स भूखे थे हम आपको फार्मर कापी दिखाना चाहेंगे यह देखिए आज हमारे बर्स का 24 दिन है और आप देख सकते हैं इसमें हमारे फॉर्म में पूरी तरह से फीट खतम हो चुकी है कल भी फीट नहीं थी और परसों भी इनको कम ही फीट लगी हुई थी क्योंकि फीट थी नहीं केल तीन बैग फीट थी हमारे फॉर्म में तो मैंने वही तीन बैग लगा दी थी परसों की सुबा जब वो फीट यह लगभग 12 वे तक खाकर बैठ चुके थी उसके बास से यह कल साम तक भूखे थे तब जाके मैंने दूसरे फॉर्म से फीट लेकर आया मेरी इस लाट में अभी तक 33 मोटैल्टी हो चुकी है यानी कि आज 24 वे दिन तक 24 मोटैल्टी इस लाट में हमारी हो चुकी है और दोस्तों मैंने आपको परसों की वीडियो में बताया था कि हमारे बर्ड्स का वजन एक किलो का हो चुका है आप इनका वेट 24 दिन के हिसाब से 1200 ग्राम का होना चाहिए आप देख सकते हैं 1200 ग्राम का वजन होना चाहिए चूशकि दो दिन इनहें फीट नहीं मिली इस वज़ा से इनके वेट में कोई ग्रोथ नहीं हुई है क्योंकि बिना फीट खाए तो वेट बढ़ेगा नहीं हो सकता है इनका वेट एक किलो से कुछ कम ही हुआ हो क्योंकि जब फीड नहीं मिलती है तो मुर्गों को बैक मारने का भी डर रहता है तो हो सकता है इनका वेट एक किलो से भी कुछ कम हुआ हो वो तो वेट करने के बाद भी कंफर्म हो पाएगा आप देख सकते हैं और दोस्तों अभी तक हमारे फॉर्म पर फीड नहीं आई है आप देख सकते हैं हमारे फीड रखने का अस्थान पूरी तरह से खाली हो गया है क्योंकि अभी तक हमारे फॉर्म पर फीड नहीं आप आई है तो देखते हैं आज साम तक फिर आप आती है या साम को फिर मुझे कोई व्यवस्था करनी पड़ेगी आप हमारी वीडियो में बने रहिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार